हाय गाइस, जैसा कि आपको पता है, बीते दिनों सी एस बी टू ने इनरोलमेंट फ़ीस को इंक्रीज़ करके यहाँ पे सौ रुपये जहाँ लगता था वहाँ पच्चीस सौ रुपये कर दिया है। यही मामला अब आपका विधानसभा, छत्तीसगढ़ के विधानसभा में सोमवार को यहाँ पे ध्यान आकर्षण के प्रस्ताव के तहत यहाँ पे रखा गया है। जो यहाँ पे मुद्दे रखे हैं वो यहाँ पे पूर्व मंत्री है छत्तीसगढ़ शासन के। तो इसी को लेकर के एक आर्टिकल आया हुआ है जो कि आपको जानना काफ़ी ज़रूरी है, इसलिए चलिए मैं आपको अच्छे से समझा देता हूँ। यहाँ पे देखिए मेंशन कर दिया है कि तकनीकी विश्वविद्यालय में 25 गुना फीस का मामला उठा है। बृजमोहन ने विधानसभा में लगाया है ध्यान आकर्षण। गवर्नमेंट का ध्यान इस मुद्दे पर उन्होंने ऐसा प्रस्ताव ला करके लगाया है। आगे लिखता है, छत्तीसगढ़ विधानसभा में सोमवार को ध्यान आकर्षण के जरिए स्वामी विवेकानंद यानी सी एस बी टू के फीस का मुद्दा पूर्व मंत्री बृजमोहन अग्रवाल ने जोर शोर से उठाया। जवाब में उच्च शिक्षा मंत्री उमेश पटेल ने कहा कि विश्वविद्यालय 2013 से नामांकन शुल्क में कोई वृद्धि नहीं की है। तो लास्ट 2013 में हुआ था शुल्क में वृद्धि, उसके बाद नहीं हुआ है। आगे लिखता है, ई लाइब्रेरी की स्थापना के बाद छात्रों को पढ़ाई के लिए आवश्यक किताबें उनके मोबाइल पर ऑनलाइन उपलब्ध कराई जाएगी। वर्तमान में विश्वविद्यालय द्वारा छात्रों से विश्वविद्यालय का विकास शुल्क एवं सेंट्रल लाइब्रेरी, जिसको हम ई लाइब्रेरी फीस नहीं ली जाती थी, ऐसा इन्होंने बताया, लेकिन आगे अब आपका लिया जाएगा। तो यहाँ पे उमेश पटेल जी ने बताया है कि यहाँ पे अपने लिखित जवाब में कहा है, क्योंकि यहाँ पे इन्होंने क्वेश्चन लिखित में पूछा हुआ है, ठीक है, ध्यान आकर्षण प्रस्ताव के तहत इन्होंने क्वेश्चन लिखित में पूछा है और इसका जवाब भी इन्होंने लिखित में आंसर किया है कि अन्य यूनिवर्सिटी की तुलना में जो आपका सी एस बी टू है इनके द्वारा क्या है कम फीस लिया जा रहा है, जबकि पूरे देश का अगर आप बात करें, जैसा इन्होंने बताया है अपने यहाँ पे आंसर में कि आपका सी एस बी टू जो यूनिवर्सिटी है बाकी यूनिवर्सिटी की तुलना में कम फीस ले रही है। तो इस बार इसको संशोधन, इनका जो विश्वविद्यालय का जो आर्टिकल होता है वहाँ पे इन्होंने संशोधन करने के बाद पारित किया हुआ है। और ये बाकी यूनिवर्सिटी जो टेक्निकल यूनिवर्सिटी है भारत में और जितने भी यूनिवर्सिटी काम कर रही है उनसे कम रखा गया है। ऐसा आंसर यहाँ पे उच्च शिक्षा मंत्री जी ने विधानसभा में कल रखा है, जो कि आज की मीडिया आर्टिकल में आया हुआ है। तो आप यहाँ पे जान सकते हैं, देख सकते हैं कि किस तरह से यह मामला यहाँ पे पहुँच चुका है।